हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर अनुप्रीता मिश्रा। आप Anuprita Mishra electrical engineering के चैनल पर इलेक्ट्रिकल मशीन्स के डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। आज मैं आपको एक स्टूडेंट का पूछा हुआ क्वेश्चन समझाने जा रही हूँ। उसने मुझे जो क्वेश्चन पूछा वो हर सब्जेक्ट में एप्लीकेबल है बेटा। Network analysis, basic electrical engineering, machines में भी, पावर सिस्टम में भी, सब जगह एप्लीकेबल है। उसने मुझसे क्वेश्चन पूछा कि दो रेजिस्टेंसेस जब पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं, दोनों के बीच का दोनों का मैग्नीट्यूड डिफरेंट होता है और दोनों में से बहने वाला करंट भी डिफरेंट होता है, तब भी दोनों के अक्रॉस का पोटेंशियल ड्रॉप, इस रास्ते से होने वाला वोल्टेज ड्रॉप भी इस VAB के बराबर ही क्यों होगा और इसमें से बहने वाला करंट जो इसमें ड्रॉप क्रिएट करेगा वो भी VAB के बराबर क्यों होगा, डिफरेंट क्यों नहीं होता, वो उसने मुझसे क्वेश्चन पूछा है। तो मैं बेटा बेसिक इसकी डेफिनेशन से चलूँगी, पोटेंशियल या वोल्टेज के बेसिक डेफिनेशन, फिर पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज डिफरेंस के बेसिक डेफिनेशन से चलूँगी, वो समझाऊंगी आपको। इस पर्टिकुलर बड़े सर्किट को मैंने छोटे सर्किट में स्क्वीज कर दिया। इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस R equivalent बताया, जो कि R1 R2 upon R1 plus R2 होता है। ये डेरिवेशन मैं पहले ही कर चुकी हूँ। वीडियो की लिंक मैं एंड स्क्रीन पर दे दूंगी, आपको समझ में आ जाएगा बेटा कि ये डिस्क्रिप्शन मैंने ये एक्सप्लेनेशन कौन से वीडियो में दिया है। यहाँ पर VAB एक वोल्टेज है जो कि यहाँ दिख रहा है और ये VAB किसी बड़े सर्किट की वजह से यहाँ पर अपीयर हो रहा है। मैं इसे वोल्टेज सोर्स नहीं बोल रही हूँ, हाँ ये इतना वोल्टेज इन दोनों के बीच में अपीयर हो रहा है ऐसा मैं बोल रही हूँ, वही सेम बात यहाँ पर है। पोटेंशियल या वोल्टेज जो होता है ए या बी पॉइंट का, वो होता है यूनिट पॉजिटिव चार्ज को, +1 चार्ज को इन्फिनिटी से इस पॉइंट तक लाने में जितनी भी एनर्जी खर्च होती है वो इस पॉइंट का पोटेंशियल या वोल्टेज होता है। सिमिलरली इस पॉइंट का पोटेंशियल या वोल्टेज क्या होता है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इन्फिनिटी से बहुत दूर से इस पॉइंट तक लाने में जितनी एनर्जी खर्च होगी वो इस पॉइंट का पोटेंशियल होता है। अब ये उस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को आप किस रास्ते से ला रहे हो, तो बेटा आप किसी भी रास्ते से ला सकते हो, एनर्जी जो होती है वो उतनी ही खर्च होती है सेम, चाहे रास्ता कुछ भी हो, irrespective of the path followed to take unit positive charge from infinity to this point remains always same. Energy spent जो होती है वो हमेशा सेम रहती, चाहे रास्ता कुछ भी अपनाया हो यूनिट पॉजिटिव चार्ज को दूर से यहाँ तक लाने में। और ये तभी तक ट्रू है जब तक कि आपने इलेक्ट्रिक फील्ड को कांस्टेंट रखा हुआ है, उसको नहीं बदलने दे रहे। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी में कुछ ऐसा फॉर्मूला हम पढ़ते हैं, minus integration initial to final point E dot dl। अब बेटा ये कहाँ से आया, क्यों आया, ये सारी बातें जब मैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ाऊंगी तब बताऊंगी। पर यही पोटेंशियल होता है, यही एक्सप्रेशन अपने आप में डिफाइन करता है कि आप चाहे जिस रास्ते से यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इन्फिनिटी बहुत दूर से ए बी पर लाओ या बहुत दूर से ए पर लाओ, जो भी एनर्जी खर्च होगी वो बी का पोटेंशियल या ए का पोटेंशियल हो जाएगा। सिमिलरली अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस की बात करूं तो ए टू बी इन दोनों के बीच का जो वोल्टेज डिफरेंस या पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो आप यूनिट पॉजिटिव चार्ज को A to B किसी भी रास्ते से ले जाओ, जितनी एनर्जी खर्च होगी वो एनर्जी सेम होगी। इस रास्ते पर भी सेम उतनी एनर्जी खर्च होगी, इस रास्ते पर भी सेम उतनी एनर्जी खर्च होगी, तो ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस उस एनर्जी के बराबर होगा। मतलब यूनिट पॉजिटिव चार्ज को ए टू बी आप R1 के थ्रू ले जाओ या यूनिट पॉजिटिव चार्ज को आप A to B R2 resistance के थ्रू ले जाओ, सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी खर्च होगी। तो मतलब ए का और बी का पोटेंशियल सेम है हमेशा। हालात अगर इलेक्ट्रिक फील्ड आपने सेम बना के रखे तो एनर्जी में कोई चेंज नहीं आता, मतलब पोटेंशियल सेम रहेगा ए और बी का। मतलब R1 के अक्रॉस का पोटेंशियल और R2 के अक्रॉस का पोटेंशियल बेटा पहले ही फिक्स हो जाता है। जो जिन टर्मिनल्स के बीच में R1 और R2 connected है उन टर्मिनल्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस जो भी होता है वही इसमें से करंट बहने पर ड्रॉप होगा, वही इसमें से करंट बहने पर ड्रॉप होगा। अब बेटा A to be current तो बहेगा, किसकी वजह से? इन दोनों के बीच के पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से। मतलब ए टू बी करंट बहाने का कारण सिर्फ और सिर्फ इनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है। मतलब पोटेंशियल डिफरेंस जो है ए और बी के बीच में ड्राइविंग फोर्स का काम कर रहा है करंट को यहाँ से फ्लो करवाने का, ए से बी तक करंट को फ्लो करवाने का। या करंट क्या है? चार्जेस का फ्लो है, इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो है। तो इलेक्ट्रॉन्स का बहना किस वजह से हो पाता है? ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस है, ए हायर पोटेंशियल है, बी लोअर पोटेंशियल है, तो करंट हमेशा फ्लो होता है higher potential to lower potential. और करंट की डायरेक्शन हमेशा अगेंस्ट the electrons होती है, अगेंस्ट the electrons होती है बेटा। तो ए टू बी करंट बह रहा है मतलब B to A electrons flow हो रहे हैं। पर ठीक है, मैं कह रही हूँ करंट फ्लो हो रहा है because इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है, इसलिए higher potential to lower potential current बहेगा ही बहेगा। पर कितना, इस रास्ते से बहने वाला करंट R1 पर डिपेंड करेगा और इस रास्ते से बहने वाला करंट R2 पर डिपेंड करेगा। अब यहाँ आने पर I को दो रास्ते मिल रहे हैं, यहाँ आने पर I को दो रास्ते मिल रहे हैं, दोनों रास्तों पर करंट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। कुछ करंट यहाँ से बहेगा, कुछ करंट यहाँ से बहेगा। अब सिंपल सा लॉजिक बेटा, जिस रास्ते पर रुकावट ज़्यादा होगी वहाँ कम करंट बहेगा और जिस रास्ते पर रुकावट कम होगी वहाँ ज़्यादा करंट बहेगा। ये सारी चीज़ें गवर्न होती ओम्स लॉ से। करंट डिस्ट्रीब्यूशन होगा ए और बी के, फिर से रिपीट करूं, ए और बी के बीच में करंट बह रहा है VAB की वजह से। कितना करंट बहेगा ये कौन डिसाइड करेगा? आर इक्विवेलेंट डिसाइड करेगा। पर आर इक्विवेलेंट मतलब दो रेजिस्टेंसेस का पैरेलल कॉम्बिनेशन है, दोनों के बीच में करंट का डिस्ट्रीब्यूशन किस हिसाब से होगा? तो ओम्स लॉ के हिसाब से होगा बेटा, क्योंकि इनके अक्रॉस का वोल्टेज फिक्स है। R1 के अक्रॉस का वोल्टेज VAB, R2 के अक्रॉस का वोल्टेज VAB है, तो I1 जो होगा वो VAB upon R1 हो जाएगा और I2 जो होगा वो VAB upon R2 होगा। अब यहाँ पर भी उस बच्चे के क्वेश्चन का आंसर मैं दे रही हूँ कि R2 बदला तो I2 भी बदलेगा और R1 बदला तो I1 भी बदल जाएगा। ऐसे बदलेंगे कि R1 into I1 हमेशा VAB के बराबर रहे और R2 into I2 भी हमेशा किसके बराबर रहेगा, VAB के। मतलब VAB will remain same. आप R2 बदल दो I2 बदलेगा, ऐसे कि R2 into I2 VAB बना रहे। आप R1 बदल दो तो I1 बदलेगा, तो R1 into I1 का प्रोडक्ट हमेशा VAB बना रहेगा। इस तरीके से बेटा वोल्टेज फिक्स है पैरेलल पाथ पर, बस करंट दोनों में से कितना बहेगा वो गवर्न होता है ओम्स लॉ से। तो उम्मीद है आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा, सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। तो प्लीज़ आज के वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो से फ़ायदा उठाने की कोशिश करिए। Thank you.